ये जो सारी जो भाजपा इस पूरे चुनाव को एक राष्ट्रवाद पर केंद्रित चुनाव बनाने की कोशिश कर रही है, अगर कोई भाजपा के खिलाफ है तो वो देश के हित, वो, वो बात देश के हित में नहीं है।
नहीं, ये ये बड़ा गलत है ना कि जो भाजपा के खिलाफ है वो राष्ट्र विरोधी है, जो भाजपा सरकार से पूछे कि महंगाई क्यों है, बेरोजगारी क्यों है, आप देश विरोधी हो। भारत के ऊपर कोई व्यक्ति, संगठन या राष्ट्र अगर नज़र टेढ़ी करके देखता है तो उसको वही मुंह तोड़ जवाब मिलेगा जो अब मिला है। प्रधानमंत्री कोई हो, सरकार किसी की हो, हमारी सेना, उनका शौर्य, उनकी वीरता हमारे लिए बड़ा फख्र का एक सम्मान वाला इशू है, तो वो अलग है। लेकिन अपनी नाकामियों को छुपाने के लिए आप हमारे सैनिकों की वीरता, उनकी कुर्बानियों का के आड़ में काम करो, वो ठीक नहीं है। मुझे लगता है कि सरकार को पाँच साल में जो उनकी रिपोर्ट कार्ड है, महंगाई की, काले धन की, भ्रष्टाचार की, किसानों पे संकट की, बेरोजगारी की, उस पर बताना चाहिए ना कि ये skill India, stand up India, Swachh India, made in India, पचास नारे दिए थे, उनका क्या हुआ, धरातल पर क्या है, तो उस पर जवाब देना बनता नहीं है। इसलिए बात करते हैं हिंदू की, मुसलमान की, मंदिर की, मस्जिद की, हिंदुस्तान पाकिस्तान, ये सब जज्बातों को भड़का के वोट लेने की बात है। मुझे लगता नहीं है कि इस चुनाव में नौजवान और देश के आम व्यक्ति इस बात को दोबारा एक्सेप्ट करके वोट डालेंगे भाजपा को।
कभी कभी ऐसा भी लगता है कि जब भाजपा अगर हिंदू मुस्लिम के सवाल उठा रही है तो कांग्रेस पार्टी भी एक एक तरह से संकट में पड़ जाती है, क्योंकि अगर आप उसका अपोज करेंगे, अगर आप कहेंगे कि नहीं आप जो कह रहे हैं गलत है, साध्वी प्रज्ञा को आपने कैंडिडेट बनाया ये गलत है, अगर आप इसको बहुत वुसिफरसली कहेंगे तो हो सकता है कि पोलराइजेशन हो जाए जिसकी वजह से भाजपा चुनाव जीत जाए।
बिल्कुल नहीं। हाँ। विक्रम, इस देश को हमारे पूर्वजों ने वरदान दिया था, संविधान में सब बराबर है। आपकी एक वोट है, मोदी साहब की एक वोट है, राष्ट्रपति की एक वोट है, मेरी एक वोट है, हम सब एक एक वोट के मालिक हैं। इस देश के संविधान में सब बराबर हैं। मैं बड़े फख्र से बोलता हूं कि कोई मज़हब, जाति, धर्म कोई भी हो, इस देश का नागरिक है तो वो मेरे जितना राष्ट्रवाद राष्ट्रवादी है। लेकिन ये बोलना, और मैं बोलता हूं अगर बीजेपी ने साध्वी प्रज्ञा जी को टिकट दिया है तो नैतिक रूप में गलत है, कानूनी रूप में है कि नहीं वो अलग विषय है, लेकिन मुझे लगता है कि शायद उनको टिकट नहीं देना चाहिए था। अब वो हिंदू हैं या जैन हैं या बुद्ध हैं या मुसलमान हैं, उस फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि उन पर एक आरोप लगा था, वो अभी मुक्त नहीं हुई उस आरोप से, इसलिए नैतिकता के आधार पर मैं उसको गलत मानता हूँ। लेकिन इस देश में धर्म, जाति, भाषा पर कितना और बांटेंगे, इस देश में इतनी विभिन्नताएं हैं, अगर हम इसको समेटेंगे नहीं तो हम सच में कह रहा हूँ एक अद्भुत उदाहरण है देश, अगर हम इसको समेटेंगे नहीं, एकजुटता का परिचय नहीं देंगे, तो हम अपने आप से धोखा दे रहे हैं।
तो अगर आप राजस्थान की तरफ देखें तो 2014 भाजपा लगभग हर एक सीट जीती थी, असेंबली इलेक्शन में कांग्रेस जीती थी, पर काफ़ी क्लोज था। अब इन चुनाव में मुद्दा क्या होगा? नरेंद्र मोदी क्या मुद्दा होंगे कि प्रधानमंत्री किसको बनाना है? क्या राष्ट्रवाद मुद्दा होगा? अब बॉर्डर स्टेट है राजस्थान, तो पाकिस्तान के खिलाफ क्या करना चाहिए? कि अनएम्प्लॉयमेंट, बेरोजगारी, किसान के साथ जो भी हो रहा है।
पाकिस्तान के साथ क्या करना चाहिए वो डिपेंड नहीं करता कि प्रधानमंत्री कौन है, किस सरकार किस पार्टी की है। अगर पाकिस्तान हरकतें करेगा तो उसको तो दांत खट्टे हमें करने हैं, चाहे कोई प्रधानमंत्री कोई सरकार हो। लेकिन जो चुनाव आज लड़ा जा रहा है वो रोजी रोटी का चुनाव है। वो नौकरी, बेरोजगारी, महंगाई, इनके इलेक्शंस पे आपके डेवलपमेंट में आपने रिजल्ट क्या दिया है, आपकी रिपोर्ट कार्ड क्या है। अब भाजपा बेनकाब हो चुकी है। इसलिए अभी आप, मैं देख रहा था हमारे यूपी के जो मुख्यमंत्री हैं उन्होंने एक नई बात शुरू कर दी कि अली और बजरंग बली। अरे भाई, गन्ना किसानों को पेमेंट करो ना आप, आप सड़कें बनाओ, आप पुल बनाओ, उसकी बात नहीं करना चाहते हैं। तो ये चुनाव मुझे लगता है कि जो समझदार लोग हैं जानते हैं। देखिए, मीडिया में जो प्रोपेगेंडा हो रहा है वो एक तरफा है। आप कोई चैनल उठा के देख लीजिए, वहाँ सिर्फ मोदी साहब ही दिखते हैं सुबह शाम तक। अब एक नया चैनल के नाम पे शुरू हो गया है। लेकिन प्रोपेगेंडा और खर्चा करके इश्तिहार देके आप लोगों को उनकी हकीकत से जुदा नहीं कर सकते हैं। इसलिए मुझे लगता है कि ये चुनाव खेत में, गांव में, गली में, मोहल्ले में उन मुद्दों पर होगा जो लोगों के जीवन को प्रभावित करते हैं, डेली जीवन को। इसलिए इस चुनाव में हर मोर्चे पर फेल रही है बीजेपी की सरकार और उनको उसका नुकसान उठाना पड़ेगा।
तो मई तेईस को जब सारे आंकड़े सामने आएंगे, राजस्थान में कौन जीतेगा, कितनी सीट जीतेंगे, भविष्यवाणी अगर आपको करनी पड़े।
<laughs> ये देखिए, हम तो अपना पूरी कोशिश कर रहे हैं, मैं भविष्यवाणी नहीं करता हूँ। तो अमित शाह जी ने कहा कि भाजपा एक बार और जीत जाए तो 50 साल तक राज करेंगे। अब इतना घमंड, इतना अहंकार, इतना गुरूर नहीं होना चाहिए, विनम्रता से, क्योंकि जो व्यक्ति जीत के जाता है उसको तो दुगना विनम्र होना चाहिए। मुझे लगता है कि राजस्थान के अंदर हमारा मिशन 25 है, हम उसको पूरा करने के लिए पूरी जान से लगे हुए हैं। और as Congress president of the state and as deputy chief minister मेरी जिम्मेदारी बनती है कि मैं सबसे बेहतर परिणाम राजस्थान से लेकर आऊँ।